एक्सेल के आज के वीडियो में हम आपको financial function PMT, IPMT, PPMT फार्मूले के बारे में बताने वाले हैं। मान लीजिए कि आप कोई कार लोन या होम लोन करा रहे हैं जिसका लोन अमाउंट यहाँ पे दिखाया गया है वन लाख रुपीस है, जिस पर आपको पंद्रह परसेंट का ब्याज देना पड़ रहा है जो ईयरली है आपका, और लोन पीरियड जो लिया गया है यानी जो समय लिया गया है वो पाँच वर्ष के लिए लिया गया है। तो आपको पता करना है कि प्रति माह इसका किस्त कितना आएगा, इसका प्रति महीने इंस्टॉलमेंट कितना आएगा। साथ ही हम प्रति महीने जो इंस्टॉलमेंट जमा कर रहे हैं उसमें कितना ब्याज दे रहे हैं और कितना मूलधन दे रहे हैं, इसको हम आज के वीडियो में आपको बताने वाले हैं। तो वीडियो पूरा देखें ताकि ये फार्मूला जो फाइनेंशियल फंक्शन के रूप में यूज़ होता है आपको समझ में आ जाए और कहीं भी इसका प्रयोग करना हो आपको किसी से पूछने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर आप पूरा वीडियो देख लेते हो तो ये सभी ऑप्शन जो है, ये सभी फंक्शन जो है आपको इजीली समझ में आ जाएगा और आप कहीं भी कैलकुलेशन कर सकते हो। तो इसके लिए हम आपको बता दें कि आप यहाँ पे तीन फार्मूला देख सकते हो, PMT, IPMT और PPMT का फार्मूला आपको यूज़ करना होगा। सबसे पहले हम आपको PMT फार्मूले के बारे में बताने जा रहे हैं जो प्रति माह इंस्टॉलमेंट का कैलकुलेशन करने के लिए यूज़ होता है। तो मैं आपको बता दूं कि इस फार्मूले का यूज़ करके आप प्रति माह कितना इंस्टॉलमेंट जमा करोगे, आपका कितना इंस्टॉलमेंट आएगा, ये आप पता कर सकते हो। तो इसके लिए आपको यहाँ पे फार्मूला लिखना होगा, आपको लिखना होगा यहाँ पे PMT, ब्रैकेट को आप यहाँ ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद देखें यहाँ रेट पूछा जा रहा है, तो रेट आप देख सकते हो कि इंटरेस्ट रेट हमने 15% ले रखा है और जो ईयरली है, ध्यान रखना है, मैंने पहले ही बोला है कि ये सालाना है, तो आप इस सेल पे क्लिक करेंगे। क्योंकि आप यहाँ पे प्रति महीने का इंस्टॉलमेंट निकाल रहे हो इसलिए आप यहाँ पे बटा 12 करेंगे, 12, क्योंकि एक साल में 12 महीने होते हैं और हम प्रति महीने का इंस्टॉलमेंट निकालने जा रहे हैं, तो आप यहाँ 12 से भाग देंगे, कामा करेंगे। यहाँ पे नंबर ऑफ पीरियड पूछा जा रहा है, तो आप देख सकते हो कि नंबर ऑफ पीरियड यहाँ पे दिया गया पाँच साल के लिए। अब चूंकि आपको मंथली ज्ञात करना है इसलिए आप यहाँ पे 12 से मल्टीप्लाई करेंगे, कामा करेंगे। कामा करने के बाद यहाँ पे पीवी, पीवी यानी प्रेजेंट वैल्यू आपसे पूछा जा रहा है, तो प्रेजेंट वैल्यू में आप देख सकते हो कि लोन का जो अमाउंट है वन लाख है, तो आपको इस सेल पे क्लिक करना होगा। सेल पे क्लिक करने के बाद ब्रैकेट को बंद करिएगा और इंटर बटन को प्रेस करिएगा। आप यहाँ देख सकते हो कि जो प्रति माह जो इंस्टॉलमेंट आएगा वो होगा दो हज़ार तीन सौ अठहत्तर रुपया निन्यानवे पैसा। इसी तरह अगर आपको प्रति महीने पता करना है कि जो इंस्टॉलमेंट हम जमा कर रहे हैं इस इंस्टॉलमेंट में कितना हम ब्याज के रूप में दे रहे हैं प्रति महीने, तो इसके लिए भी आपको फार्मूला यूज़ करना होगा। आपको लिखना होगा IPMT, ब्रैकेट को आप यहाँ ओपन करेंगे, रेट पूछा जा रहा है तो रेट को आपको देख सकते हो कि रेट इंटरेस्ट रेट आपका उसी तरह 15% है, तो 15% चूंकि ईयरली है, आपको मंथली निकालना है तो आपको यहाँ फिर से उसी तरह यहाँ पे डिवाइड करना होगा 12 से, कामा करेंगे। कामा आप देख सकते हो कि यहाँ पे पीरियड पूछा जा रहा है, यानी किस पीरियड के लिए आप ये निकाल रहे हो, पहले महीने के लिए या दूसरे महीने के लिए। तो आप यहाँ पे अगर पहले महीने के लिए निकाल रहे हो तो यहाँ पे वन करेंगे, कामा करेंगे। यहाँ पे फिर से पूछा जा रहा है कि नंबर ऑफ पीरियड, उसी तरह आप देख सकते हैं कि ये पाँच साल के लिए है। अगर आपको मंथली ज्ञात करना है तो आप यहाँ पे सेल पे क्लिक करने के बाद गुणे करेंगे स्टार साइन लगाते हुए ट्वेल्व, कामा करेंगे। यहाँ पे देख सकते हैं प्रेजेंट वैल्यू पूछा जा रहा है, प्रेजेंट वैल्यू में आप लोन अमाउंट पे क्लिक करेंगे, जहाँ पे आपने लोन अमाउंट को रखा हुआ है उस सेल पे आप क्लिक करेंगे, ब्रैकेट को आप यहाँ बंद करिएगा और इंटर बटन को प्रेस करिएगा। देख सकते हैं कि जो टोटल इंस्टॉलमेंट है उस टोटल इंस्टॉलमेंट में आप बारह सौ पचास रुपया आप प्रति महीने ब्याज के रूप में दे रहे हो। अब आपको पता करना है कि प्रति महीने आपका मूलधन कितना जा रहा है, यानी इसमें से आप मूलधन कितना दे रहे हो। ब्याज तो आपको पता चल गया कि बारह सौ पचास रुपया इंटरेस्ट के रूप में जा रहा है प्रति महीने, तो मूलधन के रूप में कितना जा रहा है, तो इसके लिए भी फार्मूला आपको यूज़ करना होगा। आपको यहाँ लिखना होगा equal sign P P M T, bracket को आप यहाँ ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद रेट पूछा जा रहा है, तो रेट आप देख सकते हो फिफ्टीन परसेंट है जो ईयरली है। आपको मंथली निकालने के लिए आप यहाँ पे डिवाइड करेंगे ट्वेल्व से, कामा करते हुए पर पूछा जा रहा है किस महीने के लिए, तो आप पहले महीने के लिए निकाल रहे हो तो आप यहाँ वन लिखेंगे, कामा करिएगा। कामा करने के बाद यहाँ पे नंबर पीरियड पूछा जा रहा है, तो आप उसी तरह यहाँ पे देख सकते हो फाइव ईयर है, मल्टीप्लाई ट्वेल्व करेंगे। क्योंकि आप मंथली निकाल रहे हो कि मंथली मूलधन कितना जा रहा है, इसलिए आप यहाँ पे ट्वेल्व से मल्टीप्लाई करेंगे, कामा करेंगे। कामा करने के बाद फिर से उसी तरह प्रेजेंट वैल्यू आपसे पूछा जा रहा है, तो प्रेजेंट वैल्यू आप देख सकते हो हमारा जो लोन अमाउंट है इस सेल पर आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद जैसे आप ब्रैकेट को बंद करिएगा और इंटर बटन को प्रेस करिएगा, आप देख सकते हो कि यहाँ पे प्रति महीने जो मूलधन के रूप में जा रहा है वो ग्यारह सौ अट्ठाईस रुपया निन्यानवे पैसा है। यानी जो आप देख सकते हो कि ये जो इंस्टॉलमेंट हम प्रति महीने दे रहे हैं उसमें से बारह सौ पचास रुपया आपका ब्याज और ग्यारह सौ अट्ठाईस रुपया निन्यानवे पैसा मूलधन के रूप में दिया जा रहा है। अब देखें यहाँ पे अगर हम मूलधन को और ब्याज को आपस में जोड़ दें तो प्रति महीने दिए जाने वाले किस्त के बराबर होना चाहिए, इंस्टॉलमेंट के बराबर होना चाहिए। तो इसके लिए आप यहाँ पे इक्वल साइन के साथ इन दोनों को आप ब्याज को प्लस मूलधन को आप यहाँ पे जोड़ दें तो देखें सेम वैल्यू आपको मिल रही है दो हज़ार तीन सौ अठहत्तर रुपया निन्यानवे पैसा, और यहाँ भी जो पहला इंस्टॉलमेंट है दो हज़ार तीन सौ अठहत्तर रुपया निन्यानवे पैसे के बराबर है। तो इस तरह हमने आपको बताया जाए कि फाइनेंशियल फंक्शन का यूज़ आप करते हुए लिए जा रहे लोन पे ब्याज की गणना कर सकते हो, यानी प्रति महीने आपको कितना किस्त देना है, प्रति महीने दिए जाने वाले किस्त में आप कितना मूलधन और कितना ब्याज के रूप में दे रहे हो, ये आप आसानी से कैलकुलेट कर सकते हो। तो उम्मीद है कि आज की जानकारी आपको पसंद आई होगी। जानकारी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर लें।